ये देखिए, ग्राफिक जरिए आपको समझाने की कोशिश भी हम कर रहे हैं किस तरह से ये नोकझोंक हुई। और उन्होंने कहा कि ma'am may I help you, मैंने आपका नाम लिया था। और सोनिया गांधी की तरफ से कहा गया don't talk to me, यानी आप मुझसे बात मत कीजिए। ये यहां पर देखने को मिला है। तो ये पूरा घटनाक्रम जो है हम आपको ग्राफिक जरिए समझा रहे हैं। सोनिया ने कहा कि मेरा नाम क्यों लिया जा रहा है। इसके बाद smriti irani आती हैं, वो कहती कि मैम क्या मैं आपकी मदद करूं, क्योंकि मैंने ही आपका नाम लिया था। आपको बता दें कि सोनिया गांधी माफी मांगे, ये smriti irani ने लोकसभा में कहा था। और उसके बाद सोनिया गांधी ने रिएक्ट किया कि आखिर मेरा नाम क्यों लिया जा रहा है। ये रिएक्शन जब सदन को स्थगित कर दिया गया उसके बाद सोनिया गांधी की तरफ से था। smriti irani उनके पास पहुंची, कहा कि क्या मैं आपकी मदद करूं क्योंकि नाम मैंने लिया था। और सोनिया ने नाराजगी भरे लहजे में कहा कि आप मुझसे बात मत करिए, don't talk to me. Nirmala Sitharaman का यह कहना है कि सोनिया गांधी ने smriti irani को राष्ट्रपति वाले पूरे विवाद पर धमकाने की, डराने की कोशिश की है और ये पूरा मामला अब काफी ज्यादा गर्माता जा रहा है। हम आपको कुछ प्रतिक्रियाएं भी सुनवाते हैं।
You don't talk to me, ऐसे करके दूसरे सांसद को ऑलमोस्ट थ्रेटनिंग आवाज से बात की है। ऐसे मैं दम खाए, ये मंत्रीगण भी बोल रहे हैं हमारे साथ, भारती पवार जी भी बोल रहे हैं। सो एक अपॉलजी नहीं है, दूसरा मिसलीड कर रही हो, मैंने आदिर ने अपॉलजी कर दिया, तीसरे बाकी सदस्यगण को भी ऐसे कठोर, ऐसे थ्रेटनिंग तरीके से बात भी करना, ये क्या तरीका है? She is the leader of the party. Apology मांगने से पहले ये सब भी सोचना चाहिए।
राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी कहने का यह विवाद जो बढ़ते बढ़ते यहां तक पहुंच गया कि सोनिया गांधी ने smriti irani से कहा don't talk to me, और अब सईद निर्मला सीतारमण कह रही हैं कि सोनिया ने डराया है, धमकाया है।
बिल्कुल शुभंकर, और ये विवाद इतना बड़ा कि सोनिया गांधी और smriti irani आमने सामने आ गईं। सोनिया गांधी ने कहा कि मैंने क्या कहा, आप मेरा नाम क्यों ले रहे हैं। इस पर smriti irani ने कहा कि मैं आपसे बात करती हूं, मैंने आपका नाम नहीं लिया। और कम से कम 3 मिनट तक सोनिया गांधी smriti irani के बीच में जबरदस्त नोकझोंक होती रही। इस बीच smriti irani उठकर सोनिया गांधी के पास आई और सोनिया गांधी ने उनसे कह दिया कि don't talk to me, मेरा नाम क्यों लिया जा रहा है। smriti irani यही पूछने आई थी, तो क्या मैं आपकी मदद कर सकती हूँ, मैंने आपका नाम लिया था तो मुझसे बात मत करो। लेकिन जब इस तरह की बातें होने लगी दोनों के बीच में, smriti irani और सोनिया गांधी के बीच में जबरदस्त नोकझोंक हुई और ये नोकझोंक गर्मी में बदल गई।
आगे अर्पिता जी।
बिल्कुल, और बता दें आपको ये विवाद और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और इसको लेकर भी प्रतिक्रियाएं सही जी सामने आ रही हैं। जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं जल्दी से वो सुनवाते हैं।
देखिए, जब सदन 4 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया, उसके बाद हम सभी सदन से उठ के जाने लगे। इतने में bjp के सभी सांसद चिल्लाने लगे, आदरणीय सोनिया गांधी जी का नाम लेकर के वो लोग चिल्लाने लगे। तो इतने में सोनिया गांधी जी वापस आई और वो बात करना चाह रही थी कि क्या बात है। तो इतने में रमा देवी के पास वो गई, बात करना ही चाह रही थी। इतने में सभी जो bjp के सांसद है, महिला सांसद है, पुरुष सांसद है, सभी आदरणीय सोनिया गांधी जी के ऊपर चिल्लाने लगे कि आपको माफी मांगनी चाहिए, ये कहते हुए, और कई अपशब्द भी कहे गए। मैडम को उंगली दिखा दिखा करके बोला जा रहा था कि ये बहुत बोलती है। smriti irani जी ये कह रही थी कि सोनिया गांधी जी बहुत बोलती हैं, मेरे खिलाफ में बहुत बोलती हैं। तो हम, और वो जिस तरह से वहाँ बर्ताव हो रहा था, हमें तो लगा कि थोड़ी देर में ये लोग एकदम हमारे ऊपर हमला कर देंगे। तो किसी तरह से हम लोगों ने आदरणीय सोनिया गांधी जी को वहाँ से बीच बचाव करके हम लोग निकाले वहाँ से। और आज की जो घटना है ये लोकतंत्र के मंदिर में एक काला अध्याय है और इसकी हम लोग कड़े शब्दों में निंदा करते हैं।
गीता जी, पर निर्मला जी तो ये कह रही है कि सोनिया जी ने थ्रेटनिंग तरह से जवाब दिया, एकदम don't talk to me उन्होंने बोला।
नहीं, बिल्कुल गलत कहा, क्योंकि हम लोग सोनिया खड़े थे, मैडम के साथ ही हम लोग खड़े थे। वो तो कुछ बोल भी नहीं पाई, वो सिर्फ वहाँ खड़ी थी, बात करना चाह रही थी। इतने में सभी सांसद एकदम चिल्लाने लगे, महिला तो महिला, पुरुष सांसद भी चिल्लाने लगे। एक महिला के साथ में वो भी सोनिया गांधी जी जो एक सीनियर लीडर है, उनके साथ बात करने का तरीका भी इन लोगों को नहीं मालूम है, जिस तरह से पुरुष सांसद वहाँ चिल्ला रहे थे।
तो गीता जी, बात शुरू कहां से हुई, क्योंकि ये समझना भी मुश्किल हो पा रहा है कि आखिरकार smriti irani ने बात शुरू की, सोनिया गांधी से शुरू हुआ, कहां से शुरू हुआ ये सब कुछ?